असलाम अलेकुम आप सब कैसे हैं जनाब के किचन में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जाएं फिंगर चिप्स कलर फिंगर चिप्स तो देखिए हमें क्या क्या चाहिए हमने दो बड़े आलू लिये है आरा रोट लिया है मैदा तीन कलर लिये हैं ग्रीन ओरेंज रेड लेमन यलो तीन कलर डालेंगे पुदीना लिया है नमक स्वादनुसार तल्ने के लिए तेल चटनी के लिए दो टमाटा दो सूखी मिर्च लैसुन की छे साथ कलिया नमक स्वादनुसार चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह देखे फ्रेंड पहले आलू को काट लेते किनारी हटा देंगे यह देखिए इसे काट लेने है सारे हमारे फिंगर चिप्स कट चुके हैं चलिए इनको तलते हैं कि आलू को तीनों परागों में कर दिया है तीन जगे अब इनको हम अलग-अलग कलरों में कलर करेंगे दालेंगे आरा रोट दो चम्मत दो चम्मत मैदा नमक स्वाधन उसार मारा आदा चम्मत से भी थोड़ा है इसमें डालेंगे कलरों में पहले हम ग्रीन कलर का बना रहे हैं इनको मिक्स कर लेंगे अब दूसरे कलर के बनाएंगे अब दालेंगे इसमें आरा रोट मैदा दो चम्मत नमक अदा चम्मत अब इसमें डालेंगे यल्लो का राड़ा है अब इसको मिक्स कर लेंगे अब दूसरे कि अच्छे से कलर लग गया है आरा रोट मैदा नमक स्वादन साथ डालेंगे इसमें कलर मिलाएंगे रेड कलर इसी तरीके से हमें इनको तयार कर लेंगे हमारे पिंगर्चिप तयार हो चुके हैं चलिए इनको तंकते हैं एक हमारा तेल कडायी में गरम हो रहा है इसकर आप दूसरे कलेंगे यह देखिए हम कोई शी तरह से यही दल लेने हैं इसके हमारे फिंगर्चिप तयार हो चुके हैं थाक हमारे इसमें डालेंगे पुदीना जो हमने फ्राइ किया था इस रेसीब को जरूब ट्राइब कीजिए बहुत अच्छे बनती है हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कॉमेंट कीजिए और में दूआओं में याद रखिए खुदा हाफिद हमारे फिंगर चिप तयार हो चुके अब इसमें हम डालेंगे पुदीना जो हमने फ्राइब किया था पुदीना फिंगर चिप तयार हो चुके अब इसमें हम डालेंगे पुदीना जो हमने फ्राइब किया था इस रेसिप को जरूब ट्राइब कीजिए बहुत अच्छे बनती है हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कॉमेंट कीजिए और में दूआओं में याद रखिए खुदा हाफिद